देखिए, वैसे तो हिंदुस्तान में 6 तरह के मौसम होते हैं, लेकिन आजकल ज़माना बदल गया है, एक 7वां मौसम भी जुड़ गया है जिसे कहते हैं examination का मौसम। यानी कि मार्च अप्रैल आते ही हम सब पेरेंट्स हों या बच्चे हों, एक ख़ास तरह के मौसम से जूझते हैं जिसको कहते हैं examination का मौसम, यानी कि परीक्षाओं का सीज़न। तो आप परीक्षाओं के सीज़न में अपने बच्चों को healthy रखें और बच्चे भी अपने आप को healthy रखें। इसके लिए ज़रूरी है कि इस चीज़ को बहुत आसानी से ज़िंदगी में लें। ये तो सिर्फ पढ़ाई की examination है, ज़िंदगी तो हर कदम पे एक इम्तिहान है। तो अपने आप को फिट रखें शारीरिक रूप से भी और मानसिक रूप से भी। शारीरिक रूप से आप फिट तभी रह सकते हैं जब आप diet अच्छी लेते हैं, आप टाइम पे सोते हैं, आप अपनी diet में पिज़्ज़ा बर्गर ना लेके दाल रोटी सब्जी खाएँ जो गरिष्ठ ना हो, पचाने में आसान हो और आपको बहुत जल्दी जो देर रात तक जागना पड़ता है उसके लिए भी आपको हेल्प करे। आपको खाना खाते ही नींद ना आए तो ज़रूरी है कि आप जो जल्दी से हज़म होने वाली चीज़ें हैं और जो आपको पूरे लेवल पे nutrition देती हैं, जिनमें दूध ख़ास तौर पे है, और अगर लंच टाइम में बात करें तो दही का अपने diet में शामिल करें और अपने बच्चों को मेंटली भी स्ट्रांग बनाएं, उनकी will power भी स्ट्रांग बनाएं कि ये तो पार्ट ऑफ लाइफ है, ज़िंदगी तो हर कदम पे एक इम्तिहान है, इसे नेचुरली लें, नॉर्मली लें, ताकि बच्चे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में ना आएँ। और स्ट्रेस के कारण कभी उनको बुखार हो जाता है, कभी उनके सिर में दर्द होने लगता है, कभी वो ज़्यादा देर तक जाग नहीं पाते और कभी वो सो नहीं पाते। तो इन चीज़ों से बचें। बच्चों को 5 मिनट के लिए मेडिटेट करना भी ज़रूर सिखाएं और बच्चों को सिखाएं कि 5 मिनट आंख बंद करके बैठने से, अपने आप से जुड़ने से वो काफ़ी हद तक अपने आप को डी स्ट्रेस कर पाएंगे। और जितने भी स्पिरिचुअल म्यूज़िक हैं उसको वो 10 मिनट सुने और उसको मेडिटेट करने की कोशिश करें तो बच्चा बहुत जल्दी इन चीज़ों से बाहर आ जाएगा। तो एज अ पेरेंट्स आपकी ड्यूटी बनती है कि आप उनकी मेंटल और फिज़िकल health का ख्याल रखें, बाहर का खाना बंद करें, घर में टाइम पे अच्छा ताज़ा बना के खाना खिलाएं और उनकी will power strong करने के लिए उनको हमेशा एडवाइस करते रहें कि जीवन तो हर तरह एक इम्तिहान है, हमें जीतना ही है और हर बच्चा जीतेगा तभी है। हम भी प्रज्ञा परिवार की तरफ से चाहते हैं कि कोई भी बच्चा I quit करके अपनी ज़िंदगी से बाहर ना जाए और I face करके अपनी ज़िंदगी का सामना करे और सफल रहे।